चांद नाथ जी ने, वो महंत थे, उन्होंने अपनी गद्दी 2016 में इनको सौंपी थी जीवित रहते हुए, और सौंपी थी किनको, इनको महंत बनाया बालकनाथ जी को, बालकनाथ योगी जी को। तो बालकनाथ जी का वहाँ भजन है। दूसरा, हमेशा से वहाँ से जीतती आई BJP. अब पोजीशन ये है कि बाबा जी के आने के बाद क्या है, वहाँ BJP का वोट बढ़ेगा। दूसरा, यादव जो वोट है लगभग छः साढ़े छः परसेंटेज, अगर ये Congress से गया जो पूरा जाता था इधर आया तो साढ़े छः परसेंटेज उधर माइनस होगा। तो आपको बता रहे हैं इनका जो परसेंटेज था लगभग पैंतीस, तो पैंतीस से ये आ जाएंगे साढ़े छः पे इकतालीस, और जो Congress का चालीस था वो घट जाएगा। नहीं, Congress का जो छत्तीस था वो घट करके तीस परसेंटेज पे आ जाएगा, उनतीस परसेंट, और वहाँ क्लियर कट स्वीप कर जाएगी। हर जाति में उनका एक अपना आधार है और ज़बरदस्त आधार है। दूसरा योगी बात ये भी है कि यहाँ पे जैसे योगी का यहाँ पे यूपी में सिक्का चल रहा है बुलडोजर बाबा के नाम से पूरे देश में, आप समझ लीजिए बंगाल की कोर्ट में कहा जाता है कि बुलडोजर ले लो नहीं तो यूपी से मंगा दें, मतलब योगी जी का इतना बड़ा नाम है। यादव होने का भी फ़ायदा मिलेगा इनको जो बहुत बड़ा, अगर ये वोट जुड़ा। और योगी आपको बताना है कि बालकनाथ योगी जी जो हैं यहाँ की मैथ को पलट देंगे।
नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं HDV News और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। राजस्थान समेत पांच राज्यों में विधानसभा के चुनाव होने वाले हैं, लेकिन बात अगर राजस्थान की करें तो यहां पर सियासी पारा काफी ज्यादा हाई नजर आ रहा है, क्योंकि यहां पर बात खासकर मुख्यमंत्री पद की दावेदारी को लेकर के है। तो भाई BJP की ओर से एक नया नाम जो है इस वक्त राजस्थान में चर्चाओं का विषय है और ये नाम है महंत बालकनाथ। आपको बता दें कि रीजन ये है कि जिस तरीके से uttar pradesh में सीएम योगी आदित्यनाथ अपने हिंदुत्व वाले छवि की वजह से काफी ज्यादा फेमस है और माफियाओं पर उनका एक अलग जो खौफ है वो देखने को मिलता है, तो ठीक इसी तरीके से अगर बात हम महंत बालकनाथ की करें तो उनकी भी छवि इसी तरीके से है। खासकर उनके उनके बयानों को, उनके गेटअप और उनके जो पहनावे हैं वो भी सेम योगी आदित्यनाथ की तरह ही नजर आते हैं। ऐसे में लगातार सवाल ये उठ रहा है, राजनीतिक गलियारों में बयानबाजियां ये चल रही हैं कि क्या अगला सीएम BJP की ओर से राजस्थान में महंत बालकनाथ होने वाले हैं। तमाम तरीके के कायस जो है लगातार लगाए जा रहे हैं। ऐसे में इन तमाम मुद्दों को लेकर के चर्चा करने के लिए हमारे साथ इस वक्त मौजूद है जाने माने वरिष्ठ पत्रकार अजय जी। सर, स्वागत है आपका। सबसे जो बड़ा सवाल है इस वक्त राजस्थान में वो यही है कि आखिर सीएम पद की दावेदारी कौन है, यानी कि कौन अगला जो सीएम है वो राजस्थान में होगा। BJP की ओर से भी एक नाम सामने आ रहा है महंत बालकनाथ का। आपको क्या लगता है कि क्या वाकई में जिस तरीके से uttar pradesh में सीएम योगी आदित्यनाथ हैं वैसे ही उनकी छवि जो है राजस्थान में काम आ पाएगी और अगले मुख्यमंत्री राजस्थान के महंत बालकनाथ होंगे, क्या कहेंगे?
एक्चुअली में ये है नाथ संप्रदाय से हम आपको क्लियर कर दें, नाथ संप्रदाय ऐसा संप्रदाय है जिसमें दलित से लेकर के ब्राह्मण तक सारे लोग आते हैं। ये नाथ संप्रदाय, नाथ संप्रदाय की विशेषता। नाथ संप्रदाय का जो सबसे बड़ा मठ है वो इनका वाला मठ है मस्त राम जी का। जो सबसे बड़ा मठ है वो मस्तनाथ जी का है, वो 150 एकड़ में बना है, 150 एकड़ में आप अंदाजा लगा लीजिए। वहाँ पे कई हजार लोग रहते हैं, कई हजार लोग। मस्तनाथ जी का यह है कि उनकी यूनिवर्सिटी है बहुत बड़ी, उसमें कुलाधिपति हैं। दूसरी बात वहाँ पे क्या था, बाबा चांदनाथ जी थे, चांदनाथ जी वहाँ अलवर से जीतते थे और वहाँ से विधायक भी रहे। चांदनाथ जी ने, वो महंत थे, उन्होंने अपनी गद्दी 2016 में इनको सौंपी थी जीवित रहते हुए, और सौंपी थी किनको, इनको महंत बनाया बालकनाथ जी को, बालकनाथ योगी जी को। और जब बनाया था उस समय रामदेव जी और तमाम बड़े लोग, योगी आगे आदित्यनाथ जी, और पूरे देश के हर प्रांत से लोग आए थे, विदेश से लोग आए थे। तो बालकनाथ जी का वहाँ भजन है। दूसरा, हमेशा से वहाँ से जीतती आई BJP. इधर क्या हुआ था 2018 को आपको बता दें, वहाँ पे मायावती स्पेशली गई, सपा के लोग सब स्पेशली गए। मायावती ने वहाँ 2 सीटें जीती थी और 4 सीटों पे वो सेकंड थर्ड पे रही। वहाँ क्या हुआ कि अलवर में ये लोग सब लोगों ने यूनाइट होकर, Congress सपा बसपा ने यूनाइट होकर सीटों की सेटिंग कर ली थी। अब पोजीशन ये है कि बाबा जी के आने के बाद क्या है, वहाँ BJP का वोट बढ़ेगा। दूसरा, यादव जो वोट है लगभग छः साढ़े छः परसेंटेज, अगर ये Congress से गया जो पूरा जाता था इधर आया तो साढ़े छः परसेंटेज उधर माइनस होगा। तो आपको बता रहे हैं इनका जो परसेंटेज था लगभग 35, तो 35 से ये आ जाएंगे साढ़े छः पे 41, और जो Congress का 40 था वो घट जाएगा। नहीं, Congress का जो 36 था वो घट करके 30 परसेंटेज पे आ जाएगा, 29 परसेंट, और वहाँ क्लियर कट स्वीप कर जाएगी। दूसरी बात बाबा जी के बारे में बतला दें कि बाबा जी बहुत ही मतलब उनका एक जो सबसे बड़ी बात है, उनके जगह जगह आश्रम है, जगह जगह आश्रम, पूरे देश में, पूरे राजस्थान में आश्रम है, सब जगह लोग सक्रिय हो जाएंगे। हर जाति में उनका एक अपना आधार है और ज़बरदस्त आधार है। दूसरा योगी बात ये भी है कि यहाँ पे जैसे योगी का यहाँ पे यूपी में सिक्का चल रहा है बुलडोजर बाबा के नाम से, पूरे देश में आप समझ लीजिए बंगाल की कोर्ट में कहा जाता है कि बुलडोजर ले लो, नहीं तो यूपी से मंगा दें। मतलब Yogi जी का इतना बड़ा नाम है, पूरे दुनिया की न्यूज़ में चलते हैं। आपसे बीबीसी अगर भारत का नाम लेता, भारत की नौ न्यूज़ होंगी तो उसमें एक जगह बाबा योगी नाथ जी का नाम हो, उन्हीं के बिल्कुल ये हैं। अब बिल्कुल पैरेलल Yogi जी इनको बहुत मानते हैं। और कुछ ये भी है कि बाबाओं का और हिंदुत्व की ओर रुझान भी इधर जो इनकी गवर्नमेंट रही है, इनकी ख़ास तौर से परस्त गवर्नमेंट रही, तुष्टिकरण बहुत ज़्यादा किया, वहाँ पे हिंदू मतदाता जो यूनाइट है चूँकि उसकी वजह से, तो इसका फ़ायदा मिलेगा Yogi आदित्यनाथ। कोई ताजुब नहीं कि इसके पहले भी हम आपको बतलाना है, जब भूपेंद्र यादव को कहा गया था तो कि यादव होने का भी फ़ायदा मिलेगा इनको, जो बहुत बड़ा अगर ये वोट जुड़ा। और Yogi आपको बताना है कि बालकनाथ Yogi जी जो हैं यहाँ की मैथ को पलट देंगे और इसमें BJP की सरकार वहाँ पे निश्चित तौर पे बनेगी, सारे सर्वे कह रहे हैं। और इनका आना जो है एक अपने आप पे बहुत बड़ा पॉजिटिव हो जाएगा। इसके अलावा हम आपको क्लियर कर दें, अलवर क्षेत्र की जो सीटें हैं वो दस सीटें हैं, जिसमें थानगाजी, अलवर, अलवर रूरल, अलवर अर्बन, बासुर और बहरोड़, तो जो इन सभी सीटों पे जो है रामगढ़, यहाँ पे इस समय ये पोजीशन एक ही आंधी चल रही कि बाबा बाबा के नाम पे वहाँ पे सुबह शाम लोग हैं, जितने उनके भक्त हैं वो प्रचार, आज तक उनके कोई भी भक्त प्रचार पे नहीं उतरे थे, परंतु बाबा जी के आने से टोटल प्रचार पे आ गए। दूसरी आपको क्लियर कर दें, बीएसपी वहाँ पे चौदह दशमलव चौवन परसेंटेज वोट पाई थी, चौदह, और मायावती ने स्पेशली वो किया था। इस बार बीएसपी वहाँ पे इंटर नहीं ले रहे, उसका एक इशू है सपा का कि Congress को हराना, और इसके पहले एक हो गए। इसके अलावा आपको बता दें कि दो क्षेत्र ऐसे थे, थे जयपुर और दूसरा क्षेत्र इनका जो अलवर वाला क्षेत्र था, इसमें आकर के अठहत्तर सीटें एक तरफ थी, उन्नीस सीटें एक तरफ थी, और Congress ने छल से वहाँ पे इनकी मैथ फेल कर दी थी। इस बार ख़ास तौर से बाबा जी ने इतना ज़्यादा वो किया है, योगदान दिया है, जिससे वहाँ बाबा जी बहुत मशहूर। दूसरा इनके जो फादर थे सुभाष यादव, वो भी बहुत बड़े समाज सेवी थे। और बाबा चांदनाथ जी जिन्होंने गद्दी सौंपी थी वो तब से आए। और आपको बता दें आठवीं शताब्दी से मठ है, हिंदुस्तान का सबसे बड़ा नाथ का मठ है ये, और आठवीं शताब्दी से। दूसरा इस मठ का ये भी रहा, अहमद शाह अब्दाली को दौड़ाया था इन लोगों ने, अहमद शाह अब्दाली को दौड़ाया था। तमाम शासकों का आपको बताना है, औरंगजेब कर्नाटक कर्नाटक तक गया, महाराष्ट्र तक गया, मगर अलवर के आसपास नहीं आ पाया। वहाँ पर किसी का भी झंडा इन मठ के लोगों। दूसरा ये मठ जो है ये हर तरह से मुकाबला करता था, लाखों लोगों के भोजन की व्यवस्था, रहने की व्यवस्था। दूसरी बात सशस्त्र अगर लड़ाई भी हुई है अठारह सौ सत्तावन में सबसे बड़े संग्राम में इन लोगों को अंग्रेज़ कभी अंदर मठ में घुस नहीं पाए, अंग्रेज़ कभी घुस नहीं पाए। अब बड़े बड़े वो आक्रमण हुए, मगर यहाँ का एक रहा है, चूँकि मठ था, मठ वास्तव में जिसे कहते हैं, जहाँ पे सशस्त्र भी हर तरह से, यही एक वजह है कि इनकी पूरी अपनी एक प्रकार से अपनी अपना क्षेत्र है, अपने लोग हैं, एक प्रकार से आप समझिए कि अपनी सारी व्यवस्था, ये व्यवस्था अगर लग गई योगी इनके योगी जी के उसमें बालकनाथ जी, तो कोई ताजुब नहीं है कि ये चीफ मिनिस्टर बन जाए। और इनके प्रति लोगों की आस्था है, वोट के प्रति आस्था नहीं है। आप याद रखिएगा कि लोग पार्टीगत देते हैं, इनके प्रति तन मन धन से आस्था है। यही एक वजह है कि वहाँ पर इमरजेंसी में पूरे देश में, पूरे देश में इमरजेंसी लगी थी, कहीं आरएसएस की शाखाएं नहीं निकाल पाए, कहीं ये अपना जुलूस नहीं निकाल पाए, सिर्फ उस मठ पे निकला था और गोरखपुर में भी निकला था अवैधनाथ जी ने और ये दो लोग। तो इसका मतलब कहीं ना कहीं कुछ है कि उन लोगों की अपनी व्यवस्था है, अगर वो व्यवस्था लग गई तो BJP आपको बताना है अर्श फर्श से अर्श होगी और Congress जो है वो अर्श से फर्श चली जाएगी अगर उनके अनुयायी लग गए।
फिलहाल इस पूरे मामले को लेकर के अजय पत्रकार जी ने अपनी राय रखी और जिस तरीके से अगर बात हम महंत बालकनाथ की करें तो इन्हें राजस्थान के योगी के तौर पर काफ़ी ज़्यादा वहां पर जाना जाता है। लेकिन अगर हम uttar pradesh के योगी आदित्यनाथ की बात करें तो कहीं ना कहीं पूरा का पूरा जो चुनावी संग्राम था uttar pradesh विधानसभा में, इसमें सनातन और हिंदुत्व को लेकर के काफ़ी ज़्यादा जो फ़ायदा है वो BJP को इसलिए मिला क्योंकि यहाँ पर उम्मीदवारी के तौर पर योगी आदित्यनाथ को उतारा गया था। तो ऐसी ही उम्मीद जो है वो अब राजस्थान में नजर आ रही है। क्या इसका फायदा जो है राजस्थान में मिलेगा BJP को और BJP इस बार अपनी सरकार बना पाएगी या नहीं बना पाएगी, ये देखना दिलचस्प होगा। फिलहाल इस पूरे मामले को लेकर के आपकी क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद।